Hello everyone, welcome to HVS studies. तो दोस्तों Super-50 की जो सीरीज़ रहेगी उसका फोर्थ पार्ट आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इस वीडियो में 50 क्वेश्चंस होते हैं जो कि मोस्ट एक्सपेक्टेड रिपीटेड क्वेश्चंस होते हैं। अगर आपने पहले के पार्ट मिस कर दिए हैं तो इसकी एक सेपरेट Playlist रहेगी, आप उसमें सारे पार्ट्स को कवर कर सकते हैं। जितने भी कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स होते हैं सबके लिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन क्या है। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, Which state will host the National Games of India in 2022? तो 2022 में जो नेशनल गेम्स होंगे इंडिया के, उनको कौन सी स्टेट होस्ट करेगी? तो हमारा आंसर हो जाएगा आंध्र प्रदेश। तो आंध्र प्रदेश स्टेट के द्वारा होस्ट करे जाएंगे नेशनल गेम्स 2022 के। अगर बाकी नेशनल गेम्स की बात करी जाए तो उनको भी एक बार देख लेते हैं। आपको इनका एडिशन भी याद रखना होता है। तो नेशनल गेम 2020 में हुआ था गोवा के अंदर, जो कि थर्टी सिक्स्थ एडिशन था। 2021 में 2021 में हुआ था उत्तराखंड के अंदर, जो कि थर्टी सेवेंथ एडिशन था। 2022 में होगा आंध्र प्रदेश के अंदर, जो कि थर्टी एट्थ एडिशन रहेगा। 2023 में होगा मेघालय के अंदर, जो कि थर्टी नाइन्थ एडिशन रहेगा। तो ये नेशनल गेम्स जो होते हैं एग्जाम्स में अक्सर पूछे जाते हैं। Who is the present Chief Election Commissioner of India? Current time में भारत के चीफ इलेक्शन कमिश्नर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सुशील चंद्र। सुशील चंद्र जो हैं ये करंट टाइम में चीफ इलेक्शन कमिश्नर रहेंगे इंडिया के। जितने भी लीडर्स हैं करंट टाइम में इंडिया के, उसकी एक सेपरेट वीडियो रहेगी प्रेजेंट हेड्स के नाम से, आप उसको देख सकते हैं। Recently which state government announced the Mera Kaam Mera Maan scheme for unemployed youth? Unemployed youth जो है उनके लिए स्टेट गवर्नमेंट ने एक स्कीम को लॉन्च किया है जिसका नाम रहेगा मेरा काम मेरा मान। तो ये कौन सी स्टेट के द्वारा लॉन्च किया गया? तो हमारा आंसर हो जाएगा पंजाब। पंजाब स्टेट के द्वारा इस स्कीम को लॉन्च करा गया है अनएम्प्लॉयड यूथ के लिए। Who is the author of the book Sanskriti और राष्ट्र? संस्कृति और राष्ट्र जो बुक है ये किसके द्वारा लिखी गई है, इसके ऑथर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कालराज मिश्रा। कालराज मिश्रा जो हैं ये करंट इनके द्वारा बुक को लिखा गया है जिसकी टाइटल रहेगा संस्कृति और राष्ट्र। Konkan 21 is a exercise organised between India and dash. तो कोंकण 21 एक मिलिट्री एक्सरसाइज रहेगी इंडिया और कौन सी कंट्री के बीच में होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा यूनाइटेड किंगडम। तो 2021 में ये एक्सरसाइज हुई है इंडिया और यूनाइटेड किंगडम के बीच में, जिसका नाम रहेगा Konkan 21। Who was awarded the Best Actor Award at the 74th Cannes Film Festival 2021? तो कैनिस फिल्म फेस्टिवल जो हुआ है 2021 में, जो कि उसका सेवेंटी फोर्थ एडिशन रहेगा, उसमें बेस्ट एक्टर का अवार्ड किसको मिला है? तो हमारा आंसर हो जाएगा Caleb Landry Jones. Caleb Landry Jones को सम्मानित किया गया है, इनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड दिया गया है सेवेंटी फोर्थ कैनिस फिल्म फेस्टिवल 2021 में।
अगले क्वेश्चन पे बढ़ने से पहले हम आपको बताना चाहते हैं STATIC GK की एक TOPICWISE EBOOK हमारे द्वारा लॉन्च करी गई है, जो कि सिर्फ आपको सिक्सटी नाइन रुपीज़ में प्रोवाइड कराई जा रही है। इंपॉर्टेंट क्यों रहेगी? क्योंकि इसमें ये टॉपिक्स हैं जो कि कवर करे गए हैं। ये चौदह से पंद्रह टॉपिक रहेंगे जिनसे आपके एग्जाम में क्वेश्चन ज़रूर पूछे जाते हैं, तो इनको इस EBOOK में कवर किया गया है, तो एग्जाम्स में ये ज़रूर पूछे जाएंगे। अगर आप इंटरेस्टेड हो तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड किया गया है, आप डिस्क्रिप्शन में जाके इसको बाय कर सकते हैं। डाउनलोडिंग में अगर कुछ इशू आता है तो ये हमारी जीमेल आईडी, आप इस पर डायरेक्टली मेल कर सकते हैं। Who is appointed as the new CEO of Ayushman Bharat scheme? तो स्कीम जो है आयुष्मान भारत स्कीम एक मोस्ट इंपॉर्टेंट स्कीम रहती है इंडिया की सेंट्रल गवर्नमेंट की, उसके सीईओ कौन चुने गए हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा R S Sharma. R S Sharma को चुना गया है आयुष्मान भारत स्कीम का CEO. Which of the following was the ancient capital of Vijayanagar empire? Vijayanagar empire की एंशिएंट पुरानी कैपिटल क्या थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा हम्पी। हम्पी जो थी ये कैपिटल रहेगी विजयनगर एम्पायर की। World population day is observed on, world population day कौन सी डेट को ऑब्जर्व किया जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा इलेवन जुलाई। हर साल इलेवन जुलाई को ऑब्जर्व किया जाता है वर्ल्ड पॉपुलेशन डे के रूप में। वन हंड्रेड थर्टी सिक्स के अराउंड डेज की एक सेपरेट वीडियो रहेगी जिसमें सारे इंपॉर्टेंट डेज कवर किए गए हैं, आप उसको देख सकते हैं, चैनल पे आपको मिल जाएगी। Who took charge as, as minister of law and justice? तो अभी करंट टाइम में लॉ एंड जस्टिस मिनिस्टर कौन है इंडिया के? तो हमारा आंसर हो जाएगा किरण रिजिजू जी। किरण रिजिजू जी जो हैं ये इससे पहले स्पोर्ट्स मिनिस्टर थे, लेकिन जब कैबिनेट रीशफल हुआ है तो इनको स्पोर्ट्स मिनिस्ट्री से हटा के लॉ एंड जस्टिस मिनिस्ट्री सौंप दी गई है। What is the rank of Reliance Industries Limited in the 2021 Fortune Global 500 list released in August 2021? तो अगस्त 2021 में फॉर्च्यून ग्लोबल 500 लिस्ट जारी करी गई थी, उसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड कंपनी जो है इंडिया की, उसकी रैंक क्या थी? तो हमारा आंसर हो जाएगा 155, 155 रैंक रही थी रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड की फॉर्च्यून ग्लोबल 500 लिस्ट में। अब इन 500 लिस्ट में इंडिया की कितनी कंपनीज को शामिल किया गया था? तो इंडिया की सात कंपनी रहेंगी जिनको शामिल किया गया था इस लिस्ट में। कौन-कौन सी कंपनी रहेंगी? तो पहले पे थी रिलायंस जिसकी 155 रैंक थी, दूसरे पे था स्टेट बैंक ऑफ इंडिया जिसकी 205 रैंक थी, इंडियन ऑयल थर्ड पे रहेगा 212 rank, oil and natural gas 243 rank, Rajesh exports 348 rank, Tata Motors 357 rank, Bharat petroleum 394 rank. तो ये सात कंपनीज थी इंडिया की जिनको शामिल किया गया था फॉर्च्यून ग्लोबल 500 लिस्ट में। अगर पहली कंपनी की बात करी जाए, फर्स्ट नंबर पे इसमें कौन सी कंपनी रही, तो वॉलमार्ट जो कंपनी है अमेरिका की, उसने टॉप किया है फॉर फॉर्च्यून ग्लोबल 500 लिस्ट को।
Banihal pass is located in which state और यूनियन टेरिटरी ऑफ इंडिया? तो बनिहाल पास कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर जो कि एक यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, यहाँ पे लोकेटेड है Banihal pass. Kudremukh national park is located in which state of India? Kudremukh national park कहाँ पे है? तो नेशनल पार्क की भी एक सेपरेट वीडियो है जिसमें इंडिया के सारे नेशनल पार्क्स कवर करे गए हैं। तो कुद्रेमुख नेशनल पार्क हो जाएगा कर्नाटका स्टेट में। Which among the following book was written by Mahatma Gandhi? Mahatma Gandhi के द्वारा इनमें से कौन सी बुक को लिखा गया है? तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। तो ये तीनों ही बुक जो रहेंगी महात्मा गांधी की लिखी हुई बुक है। हिंद स्वराज महात्मा गांधी की बुक है, my experiment with truth most important exam में पूछी जाती है, की टू हेल्थ भी रहेगी महात्मा गांधी की। Which state government has recently launched the mission Vatsalya initiated initiative for women? तो महिलाओं के लिए मिशन वात्सल्य लॉन्च किया गया है कौन सी स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा लॉन्च किया गया था 2021 में मिशन वात्सल्य को महिलाओं के लिए। Who is the author of the book Kamala Harris phenomenal women? Kamala Harris कौन रहेंगी? तो वाइस प्रेसिडेंट हैं अमेरिका की और ये एक भारतीय रहेंगी, इसलिए एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहती हैं। तो, तो कमला हैरिस फिनोमिनल वुमेन के नाम से एक बुक को लॉन्च किया गया है, इसके ऑथर कौन है? तो हमारा आंसर हो जाएगा चिदानंद राजघट्टा। चिदानंद राजघट्टा जो है इनके द्वारा इस बुक को लिखा गया है जिसका टाइटल रहेगा Kamala Harris. Malabar is a exercise organised between India and, तो काफ़ी फेमस एक एक्सरसाइज रहती है। तो आपको पता होगा कि मालाबार जो एक्सरसाइज होती है ये किस किस के बीच में होती है, 2021 में किस किस के बीच में ऑर्गेनाइज करी गई थी। तो हमारा आंसर हो जाएगा ऑल ऑफ द अबव। तो इंडिया तो इसका पार्ट रहेगा, इंडिया के साथ साथ अमेरिका, जापान और ऑस्ट्रेलिया, ये तीनों कंट्री भी इंडिया की साथ ही रहेंगी, इंडिया की पार्ट रहेंगी। तो ये चार कंट्रीज मिलके मालाबार एक्सरसाइज को ऑर्गेनाइज कराती हैं। GST council comes under which article of the Indian constitution? तो जीएसटी काउंसिल को ऐड किया गया है बाद में, तो इसलिए तो इसलिए किसी आर्टिकल में इसको ऐड किया गया था, तो ए आपको ऑप्शन में दिखेगा। तो जीएसटी काउंसिल को जो ऐड किया गया है वो कौन से आर्टिकल में किया गया था, कौन सा आर्टिकल रहेगा जो कि जीएसटी काउंसिल से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्टिकल 279 ए। आर्टिकल 279 ए में बताया गया है जीएसटी काउंसिल के बारे में। Rickets is related to which part of the body? तो आपको पता है रिकेट्स जो बीमारी होती है वो विटामिन डी की कमी की वजह से होती है। तो जब विटामिन डी की हमारी बॉडी में कमी होती है तो वो हमारी बोन्स पे इफेक्ट करता है, हमारी बोन्स जो होती हैं वो कम, कमज़ोर होने लगती हैं रिकेट्स बीमारी में। तो कौन सी चीज़ से रिलेटेड हो जाएगा? तो बोन्स से रिलेटेड बीमारी होती है जिसका नाम रहेगा rickets. Tso Kar lake is in which state और यूनियन टेरिटरी? तो सोकर लेक, तो सोकर लेक जो है ये इंडिया की कौन सी स्टेट या फिर यूनियन टेरिटरी में लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लद्दाख। तो लद्दाख जो कि एक यूनियन टेरिटरी है इंडिया की, वहां पे लोकेटेड है Tso Kar lake.
Dayanand Saraswati is the founder of, तो इनमें से गिवन ऑप्शंस में से क्या फाउंड किया गया था दयानंद सरस्वती के द्वारा? तो हमारा आंसर हो जाएगा आर्य समाज। आर्य समाज को फाउंड किया गया था दयानंद सरस्वती के द्वारा 1875 में। 1875 में दयानंद सरस्वती ने किया था। ब्रह्मो समाज आपसे पूछा जाता है राजा राम मोहन रॉय के द्वारा इसको फाउंड किया गया था। Second round table conference was held on, तो सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो हुई थी, स्टार्ट हुई थी, यहाँ पे आपसे स्टार्टिंग की डेट पूछी गई है कि सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को कब स्टार्ट किया गया था, तो हमारा आंसर हो जाएगा 7 सितंबर 1931। 7 सितंबर 1931 को स्टार्ट किया गया था सेकंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस को। अगर आपसे फर्स्ट पूछा जाए तो 12 नवंबर 1930 रहेगा, थर्ड पूछा जाए तो 17 नवंबर 1932 को किया गया था। How many digits are there in RTGS? तो आरटीजीएस जो होता है उसमें डिजिट्स, टोटल डिजिट्स जो होती हैं वो कितनी प्रेजेंट होती हैं। तो आरटीजीएस जो होता है आपको पता होगा किस चीज़ से रिलेटेड होता है, जैसे पेमेंट्स होती है उन सब चीज़ों से रिलेटेड होता है। अगर इसकी फुल फॉर्म की बात करी जाए तो इसकी फुल फॉर्म होती है रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट। आपसे फुल फॉर्म भी पूछ ली जाती है। तो इसमें टोटल कितनी डिजिट होती हैं, 22 डिजिट्स प्रेजेंट होती हैं आरटीजीएस में। What is the another name of Taj Mahal? तो ताजमहल जो कि लोकेटेड है आगरा उत्तर प्रदेश में, इसका दूसरा नाम क्या है? तो हमारा आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। तो क्राउन ऑफ पैलेसेस और रोजा ए मुनावर, तो ये दोनों नाम रहेंगे ताजमहल के। Who is the founder of Hindustan Socialist Republican Association? तो हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन को 1928 में फाउंड किया गया था। अब इसको जो फाउंड किया गया था ये किसके द्वारा किया गया था? तो हमारा आंसर है ऑल ऑफ द अबव। तो राम प्रसाद बिस्मिल, भगत सिंह, चंद्रशेखर आजाद, इन तीनों के द्वारा फाउंड किया गया था हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन एसोसिएशन को। इसमें और भी कुछ लोग रहेंगे जो कि शामिल थे, इसकी फाउंडेशन से रिलेटेड थे। Jharkhand state was formed on which date? Jharkhand state को कब फॉर्म किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 15 नवंबर 2000। 15 नवंबर 2000 में फाउंड किया गया था झारखंड स्टेट को। स्टेट्स जितनी भी रहेंगी इंडिया की सबकी फॉर्मेशन ईयर्स आपको ध्यान रखने हैं, एग्जाम्स में पूछ लिए जाते हैं। बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज जिसको कि बीएसई भी बोला जाता है, दो होते हैं, एक तो होता है नेशनल स्टॉक एक्सचेंज, एक होता है बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज। तो Bombay stock exchange was established in which year? Bombay stock exchange को कौन से साल में स्टैब्लिश किया गया था? तो आपको सबसे पहले ये क्वेश्चन जरूर ध्यान रखना है कि बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज को प्रेमचंद्र रॉयचंद के द्वारा स्टैब्लिश किया गया था। इन्होंने कौन से साल में किया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा 9 जुलाई 1875 में। 9 जुलाई 1875 में स्टैब्लिश हुआ था Bombay stock exchange. Which gland is related to tears? तो टीयर्स जो होते हैं जो कि हमारे आईज से निकलते हैं वो किस कौन से ग्लैंड से रिलेटेड होते हैं? तो हमारा आंसर हो जाएगा लैक्रिमल ग्लैंड। लैक्रिमल ग्लैंड जो होता है ये रिस्पॉन्सिबल होता है टीयर्स के लिए, आंसुओं के लिए।
Damodar river originates from which state? Damodar river जो है ये कहाँ से ओरिजिनेट होती है, कौन सी स्टेट से ओरिजिनेट होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा झारखंड। झारखंड स्टेट से ओरिजिनेट होती है Damodar river. Ajanta and Ellora caves are located in which state of India? Basic question रहता है, काफ़ी बार चैनल पे डिस्कस कर चुके हैं। हमारा आंसर हो जाएगा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र स्टेट में लोकेटेड है अजंता केव भी, एलोरा केव्स भी और एलिफेंटा केव, तीनों केव्स लोकेटेड हैं महाराष्ट्र स्टेट में। Who is the G twenty host country for 2022? तो हमने यहाँ पे आपके सारे ऑप्शंस लगा दिए हैं। 2022 के लिए आप देख सकते हैं इंडोनेशिया रहेगी। 2020 में जी ट्वेंटी समिट किसने होस्ट करी थी? तो सऊदी अरेबिया ने। 2021 में इटली ने। 2022 में करेगा इंडोनेशिया, 2023 में करेगा इंडिया। और ये आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। 2024 में करेगा Brazil. Reserve Bank of India was formed under which article, under which act? तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को जो फॉर्म किया गया था वो कौन से एक्ट के थ्रू किया गया था? तो हमारा आंसर हो जाएगा Reserve Bank of India Act 1934। Reserve Bank of India Act 1934 के थ्रू रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया को फॉर्म किया गया था। इसका हेडक्वार्टर रहेगा मुंबई, महाराष्ट्र में। Who introduced the permanent revenue settlement system? Permanent revenue settlement system किसके द्वारा इंट्रोड्यूस किया गया था? तो हमारा आंसर है लॉर्ड कॉर्नवालिस। लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इंट्रोड्यूस करा था परमानेंट रेवेन्यू सेटलमेंट सिस्टम को इंडिया के अंदर। Who among the following is awarded the Nobel Prize 2020 in literature? तो लिटरेचर की फील्ड में नोबेल प्राइज दिया गया है 2022 को। 2022 का इनमें से किसको, 2020 का इनमें से किसको? तो काफ़ी बार हम डिस्कस कर चुके हैं नोबेल प्राइज़ 2020 का, 2021 का, तो उसकी सेपरेट वीडियो भी है चैनल पे जिसमें कि 2020 के भी और 2021 के भी सारे नोबेल प्राइज़ विनर्स को डिस्कस किया गया है और इंडिया में जिन जिन लोगों को नोबेल प्राइज़ मिल चुका है उनको भी उस वीडियो में कवर करा जा चुका है। तो अगर बात करी जाए तो किसको दिया गया है, ये अवार्ड से सम्मानित किया गया है, तो हमारा आंसर है लुइस ग्लुक। लुइस ग्लुक को 2020 में लिटरेचर की फील्ड में नोबेल प्राइज़ मिला था। Who is the captain of Indian women's hockey team? Indian women's hockey team की कैप्टन कौन है? तो हमारा आंसर है रानी रामपाल। रानी रामपाल जो है ये कैप्टन रहेंगी इंडियन वुमेन्स हॉकी टीम की। Ujjain city is situated on the bank of which river? तो उज्जैन सिटी जो है ये कौन सी रिवर के अराउंड सिचुएटेड है? तो हमारा आंसर है शिप्रा रिवर। शिप्रा नदी जो है उसके अराउंड सिचुएटेड है उज्जैन। उज्जैन जो है एक शिव भगवान जो है उनसे रिलेटेड एक जगह रहती है, तो उज्जैन में, उज्जैन जो है ये शिप्रा रिवर के अराउंड सिचुएटेड है। Khayal dance is related to which state of India? Khayal dance India की कौन सी स्टेट से रिलेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान। राजस्थान स्टेट से रिलेटेड है khayal dance.
Which is the first high court setup in India? Most important question है, आपसे ईयर भी पूछा जाता है और आपसे हाई कोर्ट का नाम भी पूछा जाता है। तो आपका आंसर हो जाएगा high court of Calcutta. High court of Calcutta पहला हाई कोर्ट रहेगा जो कि सेटअप किया गया था इंडिया में 1862 में, जुलाई में, जून या फिर जुलाई में 1862 में इसको सेटअप किया गया था। तो ये आपको ध्यान रखना है। Night blindness is a disease caused due to the deficiency of which vitamin? Night blindness की जो बीमारी होती है ये कौन से विटामिन की कमी की वजह से होती है? तो हमारा आंसर रहेगा विटामिन ए। विटामिन ए की कमी की वजह से होता है। विटामिन ए का साइंटिफिक नेम हो जाएगा retinol. Sambhar salt lake is located in which state of India? Sambhar salt lake कहाँ पे लोकेटेड है? इंडिया का एक काफ़ी फेमस सॉल्ट वाटर लेक रहेगा, कहाँ पे रहेगा? तो हमारा आंसर हो जाएगा राजस्थान में। One third member of Rajya Sabha retires from the post in how many years? तो एक तिहाई मेंबर जो होते हैं राज्यसभा के वो रिटायर होते हैं कितने साल बाद? तो हमारा आंसर हो जाएगा हर दो साल में एक तिहाई मेंबर्स को रिटायर किया जाता है राज्यसभा के। और ये क्वेश्चन भी काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहता है। India won how many medals in Commonwealth Games 2018? तो कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में इंडिया के द्वारा कितने मेडल्स जीते गए थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा 66। 66 मेडल्स को जीता गया था इंडिया के द्वारा कॉमनवेल्थ गेम्स 2018 में। आपसे ये पूछा जाएगा कि कॉमनवेल्थ गेम्स जो होंगे 2022 में वो कहाँ पे होंगे? वो होंगे बर्मिंघम यूनाइटेड किंगडम में। प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना was launched in which year? तो एक सेंट्रल स्कीम रहेगी प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना, कब लॉन्च करी गई थी? तो हमारा आंसर है 2015 में। 2015 में इस स्कीम को लॉन्च किया गया था। Bhadra Bhadra wildlife sanctuary is located in which state of India? तो भद्र वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा कर्नाटका। कर्नाटका जो स्टेट है वहाँ पे लोकेटेड है Bhadra wildlife sanctuary. Khajuraho temple was built by which dynasty? Khajuraho temple जो हैं ये किसके द्वारा बनवाए गए थे? तो हमारा आंसर हो जाएगा चंदेला डायनेस्टी। तो चंदेला डायनेस्टी जो है उसके रूलर्स के द्वारा बनवाया गया था खजुराहो टेम्पल्स को। Murugappa gold cup is related to which? Murugappa gold cup कौन से स्पोर्ट्स से रिलेटेड होता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा हॉकी। तो स्पोर्ट्स से रिलेटेड टूर्नामेंट्स जो भी होती हैं उनका आपको स्पोर्ट्स ध्यान रखना है, उनसे रिलेटेड प्लेयर्स भी आपको ध्यान रखने हैं। What is the state of bromine at room temperature? तो रूम टेम्परेचर पे ब्रोमीन का जो स्टेट होता है, ब्रोमीन की जो फॉर्म होती है वो क्या होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा लिक्विड फॉर्म। ब्रोमीन जो होता है लिक्विड फॉर्म में होता है रूम टेम्परेचर पे। मरकरी का आपसे पूछा जाता है तो मरकरी भी एक मेटल रहता है जो कि लिक्विड फॉर्म पे हो जाता है रूम टेम्परेचर पे।
Hard disk is a which type of memory? Hard disk जो होती है ये किस तरीके की मेमोरी होती है? तो हमारा आंसर हो जाएगा सेकेंडरी। तो एक सेकेंडरी मेमोरी होती है hard disk. Who is known as the father of blood circulation? तो ब्लड सर्कुलेशन का फादर किसको कहा जाता है? तो हमारा आंसर हो जाएगा विलियम हार्वे। विलियम हार्वे को फादर ऑफ ब्लड सर्कुलेशन के नाम से जान, जाना जाता है क्योंकि विलियम हार्वे के द्वारा ही ब्लड सर्कुलेशन के बारे में बताया गया था। बाकी अगर हम ऑप्शंस की बात करें हमारे, तो कार्ल लैंडस्टेनर जो हैं इन्होंने ब्लड ग्रुप की खोज करी थी, इनको फादर ऑफ ब्लड ग्रुप भी बोला जाता है। रॉबर्ट हुक के द्वारा सेल की खोज करी गई थी और अलेक्जेंडर फ्लेमिंग के द्वारा आपसे पूछा जाता है कि पेनिसिलिन की खोज किसने करी, तो अलेक्जेंडर फ्लेमिंग रहेंगे। ये जो कि जो कि पहली वैक्सीन थी, अलेक्जेंडर फ्लेमिंग ने पहली वैक्सीन रहेगी पेनिसिलिन जिसको जिसको खोजा था। India's only floating floating national park Keibul Lamjao national park is located in. तो इंडिया का इकलौता floating national park Keibul Lamjao national park ये कहाँ पे लोकेटेड है? तो हमारा आंसर हो जाएगा मणिपुर स्टेट। मणिपुर स्टेट में लोकेटेड है केबुल लमजाओ नेशनल पार्क। तो दोस्तों ये था हमारी वीडियो का आखिरी क्वेश्चन। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक करें। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। साथ ही साथ में सुपर 50 की सीरीज़ आपको पसंद आ रही है ये आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी तरीके की और 50 रिलेटेड तो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस आपको प्रोवाइड कराए जाते रहेंगे। और अगर अगर आपने अभी तक हमारी ई बुक्स को बाय नहीं किया है तो चार ई बुक्स हमारे द्वारा लॉन्च करी गई हैं, चारों का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। आप एक बार ज़रूर उन ई बुक को चेकआउट करें, वो भी आपके एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेंगी। Thank you everyone.